हालो एंड वेलकम आल तो माई यूट्यूब चैनल दे मिराकल हब आज हम बात करने वाले हैं आरोग्या सेतू आप के बारे में क्यों कॉमेंट चाहती है कि जादर से जादर लोग इस आप को डाउनलूड करें अईसा क्या है इस आप में और क्यों बनाया गया है ये आप इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं जैसे ये आप लाउन्च हुआ था ना उसके कुछी टाइम में एरांड एक करोड से भी जादर लोगों ने इसे डाउनलोड कर लिया था सरकार ने हमारी गौर्मेट ने ये एप बनाया है हमें कोरोना वाइरस का जो infection है उसके जितनी भी खत्रा या जोखिम कुछ भी कह लेज़े उसको find out करेगा ये help करेगा हमें prevent करने में कोरोना वाइरस के infection से कैसे सबसे पहले तो Android and iPhone के जितने भी users है उन सभी के लिए ये app अभी available है Google Play Store पे and जो भी iPhone app store है वहाँ पे Apple का जो भी store है applications का वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं support करता है ये दोनों ही तरह के smartphones को ये जो app है ये आपको बताता है कि आपके आसपास किसी तरह से भी कोई corona positive लोग तो नहीं है so that is why ये app इतना important है and government and हमारे जो प्रधान मंत्री है श्रिमान नरेंद्र मोदी जी वो बार-बार इस चीज़ के उपर pressure डाल रहे हैं कि जादर से जादा लोग इस app को डाउनलोड करें कैसे ये पता करेगा कि आपके आज पास कोई corona positive लोग है या नहीं उसके लिए ये आपके bluetooth आपकी location and mobile number कर यूज करता है so क्या है और हमें इसे कैसे डाउनलोड करना है तो सबसे पहले आप जाएंगे अपने play store में play store में आप आरोग्य से तु आप टाइप कीजिए ये देखें ये हमारा आरोग्य से तु आप open हो चुका है इसे हमें install करना है आप देख सकते हैं 10 million से भी जादा डाउनलोड हो चुके हैं इस time पे इसमें हमें हर तरह की information मिलेगी जो भी हमें related रहेगी coronavirus से आप यहां से अब languages चूज कर सकते हैं आप चाहें तो English चूज कर लीजे हिंदी जो भी आपकी language है अब उसके according चूज कर लीजे ये मैंने English चूज किया है यहां पे अब हम next कर रहे हैं अब इसमें हमें थोड़ी सी कुछ information जिनों ने दी हुई है कि आप informed रहना चाहते हैं जो भी आपके corona positive से related लोग आसपास test हो रहे हैं उनके बारे में जी आप app को install कीजे आपको दिखे यहां पे सारा instructions दी गई है कि install करना है app आपके बाद उसको Bluetooth को और location को आपने on करना है and location sharing को always पे रखना है अपने friends को भी invite कीजे और family को भी invite कीजे आप देख सकते हैं मेरे phone पे already जो Bluetooth है वो on हो चुका है जैसे ही यह app download हुआ है now इस तरह से register now करना है आपको यह आपका device location, Bluetooth and data sharing use करेगा I agree कर दीजे आपको ROGAC2 app को अपनी device का location यूज़ करने के लिए allow करना है yes and Bluetooth आपका हमेशा on रहेगा अब यहाँ आपको अपना mobile number डालना है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था mobile number डालते ही आपके phone पर इस तरह से एक OTP आएगा जिस OTP को आपको submit करना है and आपका app login हो चुका है आप login होते ही आपको यह देखिए आपका app login हो चुका है मैंने यह पहले भी install किया हुआ था आप लोगों के ने मैंने इसको uninstall किया था that's why मेरे यहाँ पर you are safe आ रहा है otherwise आपका यहाँ पर लिखा आएगा you are at low risk and नीचे आएगा assessment test लेने के लिए यहाँ पर जहाँ पर मेरा test again आ रहा है test again पर जाएंगे तो आप इस तरह से यहाँ पर test ले सकते हैं कि आपका क्या-क्या है यह आपसे questions पूछेगा what is your gender, female type your age or are you experiencing any of the following symptoms आपको cough, fever या difficulty in breathing है none of the above have you ever had any of the following diabetes, hypertension, lung disease heart disease, none of the above have you travelled anywhere internationally in the last 14 days आपने इन पिछले 14 दिनों में कहीं पर travel तो नहीं किया है international किसी tour पे, trip पे गए हूँ आप and इन में से फिर आपको कोई एक चीज देखनी है आपने किसी corona positive person से interact तो नहीं किया है या फिर किसी health आप कोई healthcare worker है और आपने कोई corona positive cases को examine किया है नहीं तो none of the above कर दीजे तो यहाँ पर आपको यह लिखके दे देंगे कि infection risk जो है आपका low है आप घर पर ही रहिए and avoid कीजे exposure के charges को coronavirus की आप जब चाहें यह test दुबारा से ले सकते हैं और यहाँ पर देखे यह आपको थोड़े से steps दिये जा रहे हैं क्या क्या आपको करना चाहिए maintain social distance take self assessment test check app regularly for updates now आपको social distancing कैसे maintain करनी है यह भी आपको इस app में बताया जा रहा है high कहना है आपको handshakes की जगा social gatherings में नहीं जाना है and six feet का distance आपको maintain करना है how to stay safe मतलब हर तरह कि आपको इसमें चीज़ें बतायी जा रही है do's and don'ts क्या है अगर आप खोलते हैं तो आपको यह हम pdf में देख लेंगे यह देखे हैं यह हमारे सामने screen में पूरा इसका आचुका है किस तरह से हमें अपना आपको do's क्या है हमारे हमें hand wash करना है अपने face को cover करना है hand achieve से tissue से sneezing and coughing के during and tissue अगर हम use करने हैं तो cover dust भी में हमें से throw करना है doctor को देखना है call करने के लिए number है public gatherings को large gatherings को void करना है don'ts आ गया है इसमे and किस-किस के test होने चाहिए everyone need not to wear mask इस तरह से आपको सारी information coronavirus से related जो भी है वो इस app में मिल जाएगी अगर आपको covid-19 के बारे में information चाहिए तो आप इस तरह से learn more about covid-19 safety measures क्या-क्या आपको लेने चाहिए वो भी आप देख सकते है यह देखिए यह है safety measures आपको हाथ धोने हैं क्या आपको use करना है क्या नहीं use करना है यह सब कुछ इस पर mention रहेगा and अगर आप donate करना चाहते हैं तो donate using UPI अगर आप करते हैं तो जिन-जिन भी आपको UPI के available हैं जहां-जहां पर आप registered हैं तो आप वहां से donate भी कर सकते हैं तो यह है आपका app आप चाहें तो इस app को share भी कर सकते हैं किसी के साथ directly आप इंस्टा, LinkedIn जिन भी profiles पे आप social media profiles पे आप हैं तो उन पे आप इसको share भी कर सकते हैं तो यह था मेरा वीडियो इस वक्त कोई भी ऐसा नहीं है जो corona positive है अगर कोई होगा especially इसी लिए इस app को जादा से जादा लोगों को download करने के लिए कहा जा रहा है क्योंकि हमें ये चीज़ तभी पता चलेगी कि कौन corona positive हमारे आसपास है और कौन नहीं है क्योंकि अगर हर person के mobile पर ये app होगा तो वो अपनी information इसमें share करेंगे जिसकी वज़ा से कि हमें पता रहेगा कि हमारे आसपास कोई corona positive है या फिर किसी तरह के ऐसे symptoms वाला person है जिसे corona positive हो सकता है या नहीं हो सकता है तो इसी लिए आप लोगों से request है कि जादर से जादर लोग इस app को download कीजे साथ ही साथ अपने आसपास भी बहुत सारे लोगों को आप कोशिश कीजे कि आप इस app को download करवाए and with that I end my video here I hope आपको ये video useful लगा होगा and अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया है आप दुबारा से मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं comments करके मैं एक video इस पर दुबारा बनाने की कोशिश करूँगी जिससे आपको clearly सपुच समझ में आ जाए thank you all for watching this video stay safe, stay strong, stay healthy take care, bye bye